नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं BiharwalaRjv यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 से 18 नवंबर के बीच जो महामंत्री हैं AIRF के माननीय shivgopalmishra जी, हमारे जो रेलवे बोर्ड के चैयरमेन हैं Sunitsharmag जी के साथ जो मिटिंग हुआ है उसको लेके कि क्या अप्रेंटिस के बारे में कुछ बात हुई है या नहीं हुई है, उसी को लेके इस वीडियो में पूरा डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो के साथ बने रहें और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक एक बात आप लोग के बीच जरूर शेयर करेंगे। दोस्तों, जिन भाई लोग को ये लगता है कि हम आ, बस हमें पैसा कमाने के लिए कुछ भी वीडियो बना देते हैं, तो दोस्तों कितना पैसा यूट्यूब से मिलता है क्या नहीं मिलता है, तो दोस्तों आप लोग से बस यही कहेंगे, जिन भाई को ये लगता है वो ज़रूर आप वीडियो बनाइए, आप यूट्यूब पर आइए, आपका स्वागत है। और आप भी देखिए कि कितना पैसा यूट्यूब से मिलता है कितना नहीं मिलता है, क्या मेहनत जितना करते हैं उतना मिलता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। और सही जानकारी जो मिलता है, सही जो अपडेट आता है वो आप लोग के बीच रखते हैं, आप ही लोग के लिए मेहनत करते हैं। तो अगर अच्छा लगता है तो सपोर्ट कीजिए, लेकिन निगेटिव कमेंट बस मत किया कीजिए, और अच्छा लगता है वीडियो तो सपोर्ट किया कीजिए। दोस्तों आप लोग के बीच इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे क्या बात हुई है या नहीं हुई है, जो हमारे महामंत्री हैं shivgopalmishra जी क्या बोले हैं, क्या उनके ऑफिशियल पेज पे कुछ अपडेट आया है या नहीं आया। तो वीडियो के साथ बने रहें और वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग को पता है कि आज से कुछ दिन पहले अभी अमृतसर में जो हमारे महामंत्री हैं shivgopalmishra जी गए थे, और आप देख सकते हैं कि वहाँ पे गए थे और बहुत सारे अप्रेंटिस साथी भी वहाँ पे गए थे। और वहाँ पे उन्होंने एक वीडियो में क्लियर रूप से वो कहे थे कि हम जो है जल्द ही रेलवे अप्रेंटिस को लेके प्रयास में लगे हुए हैं और जल्द ही जो हमारे रेलवे बोर्ड के चैयरमेन हैं उनके साथ मिटिंग करेंगे और फाइनल जो डिसीजन है उस चीज़ को लेके हम बात करेंगे। दोस्तों, जैसा कि हम जितने भी अप्रेंटिस साथी हैं सभी को इंतज़ार कर रहे थे और कर रहे हैं इस चीज़ को लेके, जितने भी रेल अप्रेंटिस हैं उनको रेलवे में सम्मिलित किया जाए, इस चीज़ को लेके हम वीडियो भी बनाए थे और आप लोग के बीच बोले थे। जैसा वो वीडियो में shivgopalmishra जी बोले हैं उस अनुसार से लगा कि ये जो मीटिंग है उसी चीज़ को लेके। दोस्तों, एक बात आप लोग से कहना चाहेंगे जो क्लियर बात है उस चीज़ पे कि दोस्तों अभी जो हमारे shivgopalmishra जी हैं उनके ऑफिशियल पेज या फिर जो पेज है उनका AIRF का, वहाँ पे कुछ भी अपडेट नहीं आया। दोस्तों, ऐसा आपको एक बात बता दें कि जैसे ही कुछ मिटिंग होता है इनका तो उनका जो पेज है उस पर अपडेट आता है, लेकिन तुरंत नहीं आ पाता है। तो दोस्तों एक बात जान लीजिए कि हम एक दिन और भी इंतज़ार कर सकते हैं और यहाँ पे 17 से 18 नवंबर के बीच में आ, हुआ है। तो आज आपका बताते हैं कि 18 नवंबर है और ये वीडियो मैं सुबह में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और दोस्तों आपको बताते हैं कि हो सकता है कि अट्ठा आज 19 नवंबर है तो आज दिन में कुछ उनके ऑफिशियल पेज पे अपडेट आए और जो भी अपडेट हुआ है, मतलब जो बात हुई है वो उस चीज़ को लेके क्लियर रूप से वहाँ पे लिखा जाए। तो अभी थोड़ा सा और भी हम देख सकते हैं, लेकिन ऐसा जब भी कोई मीटिंग होता है वहाँ पे तो उसको लेके एक क्लियर चार्ट मतलब पीडीएफ तैयार हो जाता है कि AIRF की तरफ से ये ये बातें रखी गई है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग को पता है कि जो अमृतसर में गए थे, जमालपुर में जाने के बाद यहाँ अमृतसर आए और यहाँ पे भी बहुत अच्छा से स्वागत किया गया इनका, और वहाँ पे उन्होंने कहा कि हम जल्द ही मीटिंग रखेंगे और जो फैसला होगा वो आखिरी फैसला होगा, इस बार नहीं माना गया तो हम आगे चल के कुछ बड़ा बात भी करेंगे। लेकिन अभी जब बातें निकल के आ रही कि कोई भी अपडेट नहीं, तो जितने भी स्टूडेंट हैं, जितने भी अप्रेंटिस साथी हैं, वो परेशान हो रहे हैं कि आ, क्या कुछ बातें नहीं रखी गई, फिर भी फिर बार उसी तरह से धोखा दिया गया उसी तरह से। तो दोस्तों देखिए, जायज़ सी बात है कि जो स्टूडेंट इतने दिन से जो अप्रेंटिस जो अप्रेंटिसशिप है वो इतना दिन से इंतज़ार कर रहे हैं और रिजल्ट नहीं निकल रहा है, तो निगेटिव बात मतलब बोलना कोई बड़ा बात नहीं है, क्योंकि वो दस दस साल से इंतज़ार कर रहे हैं और कुछ अच्छा रिजल्ट नहीं हो रहा है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये वेन्यू वेन्यू पी नायर जी हैं और शिवगोपाल मिश्रा जी हैं जो कि अमृतसर में गए थे और आपको ये सब कुछ पता है वीडियो में। लेकिन अभी जो मीटिंग हुआ उसको लेके हम आप आपके बीच बताए भी थे और देख सकते हैं ये मीटिंग हुआ था रेलवे भवन न्यू दिल्ली में हुआ था ये मीटिंग। और रेलवे बोर्ड के चैयरमेन आप देख सकते हैं इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे रेलवे बोर्ड के चेयरमैन हैं वो बैठे हुए हैं, उनके बीच ये सब मुद्दा रखा गया। दोस्तों अगर बात करें मुद्दा को लेके तो मुद्दा में क्या-क्या रखा गया उसका भी एक स्क्रीनशॉट आ रहा है जिसमें कि रेलवे अप्रेंटिस को लेके कोई मुद्दा नहीं है। तो बहुत सारे अप्रेंटिस साथी का कहना है कि मुद्दा तो कुछ रखा नहीं गया ऐसे चीज़ को लेके। दोस्तों सही बात है कि उसमें कोई मुद्दा है नहीं, लेकिन एक पीडीएफ उनका आता है जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर, तो अभी तक कुछ ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आपको ले जाकर दिखाएंगे कि कुछ अभी अपडेट वहाँ पे नहीं दिया गया कि हाँ मीटिंग हुआ उसमें हम ये ये बात रखें, कुछ भी नहीं डाला हुआ है। तो दोस्तों थोड़ा सा और इंतज़ार कर लें और आज उन्नीस नवंबर है, देखिए हो सकता है शाम तक उनका जो ऑफिशियल पेज है उस पर डाला जाए और क्या हुआ है नहीं हुआ क्लियर रूप से। तो दोस्तों अभी देखिए कि ये जो मीटिंग हुआ उसको लेके हम वीडियो दिए और बताया कि कुछ अच्छा रिजल्ट निकल के आएगा और सभी इंतज़ार भी कर रहे थे कि नहीं इंतज़ार कर रहे हैं कि भाई जो भी अप्रेंटिस साथी है सभी को ये इंतज़ार में थे कि कुछ अच्छा रिजल्ट निकल के आएगा। लेकिन क्या हुआ कि अभी तक कुछ अपडेट क्लियर रूप से नहीं आए। आप देख सकते हैं ये जो मीटिंग का ये सब कुछ तस्वीर देख रहे हैं आप, ये मीटिंग का ही है। वहीं रेल भवन जो चेयरमैन है उनके साथ में हुआ है। यहाँ पे जो शिवगोपाल मिश्रा जी हैं, वेणु पी नायर जी हैं, ये सभी को हैं। अब देखिए यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट आप देख सकते हैं, दिखा रहे हैं आपको। ये एक north west railway employees union का जो है, आप देख सकते हैं कि ये लेटर है इस चीज़ को लेके। अभी देखिए अठारह नवंबर 2021। दोस्तों अगर इसमें हम मुद्दा की बात करें तो इसमें देखिए सभी रेलवे जोन को नियमित आयोजित करने का निर्देश दिया गया है। ये देखिए इसमें लिखा हुआ है सीधा भर्ती दस परसेंट कम करके, ये सब कुछ इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। ग्रेड पे अठारह सौ ग्रेड पे को उन्नीस सौ ग्रेड में कन्वर्ट करने की बात कही गई। और ये आप देख सकते हैं कि ये जयपुर जोधपुर अजमेर बीकानेर कारखाना जोधपुर नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे एम्प्लॉयज़ यूनियन, अब ये यहाँ का है। और यहाँ पे देखिए इसमें लेवल वन कैटेगरी की बात अगर कही गई और इतना सारा मुद्दा है, लेकिन इसमें कोर्स अप्रेंटिस के बारे में बात नहीं है। तो ये जान लीजिए कि इसमें अगर कोई बात नहीं है तो दोस्तों सभी जो अप्रेंटिस साथी हैं उनको लग रहा है कि कोई बात ही नहीं रखा गया है। तो दोस्तों और ये भी बात है कि इसमें कुछ निकल के नहीं और लेकिन ये जो लेटर है north west rail railway employees union का है। दोस्तों अगर एक बात कहें कि हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि जो हमारे शिवगोपाल मिश्रा जी हैं उनका पेज पे या जो हमारे आ, उनका जो AIRF का जो पेज है उस पर कोई अपडेट आया है या नहीं आया। तो दोस्तों पहले हम चलते हैं वहाँ पे। दोस्तों अभी हम शिवगोपाल मिश्रा जी हैं उनके पेज पे आ चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कोई अपडेट नहीं दिया गया है, कोई भी यहाँ पे पोस्ट नहीं किया गया है, ये तो पहले का ही है, इसमें ज़्यादा कुछ अपडेट है नहीं। लेकिन अभी हम चलते हैं AIRF का जो पेज है उस पर चलते हैं। तो दोस्तों अभी हम AIRF का जो ऑफिशियल पेज है उस पर आ चुके हैं। दोस्तों अगर हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे देखते हैं कि ये NRMU का तिहत्तरवां वार्षिक अधिवेशन जो अमृतसर में हुआ। दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो अमृतसर में हुआ उसी का अभी पोस्ट यहाँ पे किया हुआ है, ये सब आप देख सकते हैं। उसके बाद जो कि अभी हम आपको वीडियो में दिखाए भी हैं, तो ये अमृतसर का ही पोस्ट अभी किया हुआ है। लेकिन अभी तक जो अठारह से 17 से 18 नवंबर के बीच जो मीटिंग हुआ उसको लेके कोई भी पोस्ट नहीं किया गया इनके पेज पे। तो इनके पेज पे अगर पोस्ट किया जाता है तो इसमें क्लियर रूप से बताया जाता है कि क्या बात हुआ क्या नहीं हुआ। अगर वो पीडीएफ एक जा, जारी करते हैं तो वो भी शेयर करते हैं, लेकिन इसमें कुछ भी नहीं किया गया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये चार दिन पहले का पोस्ट है, लेकिन अभी का कोई पोस्ट नहीं है। लेकिन AIRF के जो टीम है वो वहाँ यहाँ पे पोस्ट करते हैं। तो देखिए कि आज कोई भी अगर अपडेट इस पेज पे आता है तो उसका भी अपडेट आपको देंगे चैनल पे। तो दोस्तों बात यह है कि अब हम चलते हैं वहाँ पे। तो दोस्तों अभी आप देख लिए कि हम जो शिव गोपाल मिश्रा जी का जो ऑफिशियल पेज है उस पर भी गए और दोस्तों वहाँ पे भी जाके देखे तो कोई पोस्ट नहीं किया हुआ, लेकिन जो AIRF का जो ऑफिशियल पेज है उस पर भी गए, लेकिन वहाँ पे भी कोई पोस्ट नहीं किया गया। जो 17 से 18 नवंबर के बीच जो मिटिंग हुआ उसको लेके डिटेल्स में कुछ भी पीडीएफ या फिर कोई भी बात लिखा नहीं हुआ है। तो दोस्तों थोड़ा सा एक से दो दिन और इंतज़ार कर लेते हैं, उनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर पूरा क्लियर रूप से जो है पोस्ट किया जाता है। हम देख लेते हैं कि वो क्या पोस्ट किए हैं, क्या जो रेल अप्रेंटिस है उसको लेके इस मिटिंग में बात किए हैं या फिर नहीं किए हैं, क्योंकि यहाँ पे रेलवे बोर्ड के चेयर चेयरमैन जो है वो उपस्थित हैं और इनके बीच क्या वो बात रखे हैं कि नहीं रखे हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर वो बात रखे हुए होते या रखे हुए हैं तो ये भी अच्छी बात है। इस चीज़ को लेके चलिए कुछ अच्छा बात हुआ, लेकिन अगर नहीं बात हुआ तो ये बहुत दुख की बात है, क्योंकि हम इतना जानते हैं कि हम रेलवे अप्रेंटिस जो है बहुत इंतज़ार करते हैं कि हम आज हमारे लिए बहुत अच्छा फैसला होगा, आज हमारे लिए बहुत अच्छा फैसला होगा। अगर नहीं बात होता है तो ये बहुत दुख की बात है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये shivgopalmishra जी हैं, ये वेणु पी नायर जी हैं, ये दोनों देखिए आप देख सकते हैं कि ये लोग मीटिंग से वहीं से आप देख सकते हैं P N M A I R F meeting, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वहीं का मीटिंग का है। आप देख सकते हैं ये हॉल है रेल भवन का, वहाँ पे ही मीटिंग हुआ है। ये लोग मीटिंग करके ख़त्म करके दो दिन में फाइनल किए हैं। तो ये उन्हीं का पोस्ट है, आप देख सकते हैं ये पिक है उन वहीं का, वही मीटिंग का। तो दोस्तों आप देख लीजिए थोड़ा सा आज 19 नवंबर है, 20 तक देखते हैं कि क्या ऑफिशियल वेबसाइट पे वो क्या अपडेट देते हैं, या फिर उनका कोई पीडीएफ आता है, या उनके उनका लेटर की तरफ से कि हम रेलवे अप्रेंटिस को लेके बात रखे हैं या नहीं, या फिर अदरवाइज रेलवे का जो कर्मचारी को लेके ही बस इसमें बात किया गया। क्योंकि हम लोग बहुत इंतजार कर रहे थे कि हमारे लिए रेलवे अप्रेंटिस को लेके समायोजन को लेके इसमें क्लियर रूप से बात होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ या हुआ इस चीज़ को लेके हम अभी तक कन्फ्यूजन में चल रहे हैं। तो इसको लेके ज़रूर हम इतना ही कहते हैं, अगर ये वीडियो भी जा रहा है उनके पास तो ज़रूर इसको लेके क्लियर करें। और न, और हम बस इतना चाहते हैं कि जो अब रेल अप्रेंटिस है उनको लेके जल्द से जल्द न्याय हो, ये नहीं कि बस ऐसे ही टलता रहे, मीटिंग होते रहे और नेक्स्ट मीटिंग में फिर इस तरह का बात होगा। तो इस तरह से कितना दिन चलेगा? अगर ऐसी बात है तो इस तरह से कितना दिन चलेगा? ज़रूरी है कि जल्द से जल्द फैसला हो, क्योंकि बहुत दिन से इंतज़ार कर रहे हैं जितने भी अप्रेंटिस साथी है, और फैसला होना बहुत ज़रूरी है। और इस तरह से अगर टलते रहा तो आगे चल के जितने भी अप्रेंटिस साथी हैं उनको कुछ बड़ा ही कदम उठाना पड़ जाएगा। लेकिन हम चाहते नहीं हैं कि शांतिपूर्ण ढंग से जो हमारे रेलवे बोर्ड के चैयरमेन हैं सुनीत शर्मा जी और रेलवे जो मंत्री हैं हमारे श्री माननीय Ashwanivaishnag जी, उनसे हम बस यही विनती करते हैं जल्द से जल्द फैसला दिलवाएं। और जो हमारे shivgopalmishra जी उनको भी यही कहेंगे, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, नम्र निवेदन है कि जो अप्रेंटिस साथी हैं उनके साथ इस तरह से ना हो, जल्द से जल्द वो इंतज़ार करते रहते हैं, कुछ फैसला नहीं आता है तो ये बहुत दुख की बात है। तो आपसे बस निवेदन करते हैं कि जो जल्द से जल्द उनके लिए कुछ अच्छा रिजल्ट आइए, उनके लिए फाइनल सबमिट करवाइए कि हाँ जो रेल अप्रेंटिस है उनको इन इतने से भर्ती किया जाएगा, इतने सम्मिलित किया जाएगा, ये ये नियम लागू करके सम्मिलित किया जाएगा, बस ये क्लियर रूप से निकल जाए। दोस्तों आप एक दो दिन देख लीजिए कि जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ऑफिशियल पेज है जो AIRF का, वहाँ से कुछ अपडेट आता है कि नहीं आता है, उसके बाद देख लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों यही आ, वीडियो में अपडेट देना था। और भी कोई अगर कल या आज में कोई अपडेट आता है तो आपको वीडियो मिल जाएगा। तो चैनल को सपोर्ट करते रहें, वीडियो अच्छा लगता है तो शेयर कीजिए, नहीं लगता है तो कोई बात नहीं, और चैनल को सपोर्ट कीजिए अगर अच्छा लगता है तो। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।